Hello everyone, आज मैं आपके पास विस्ता लिखर क्या है हूँ, बैंगलोर से, खुले विचारों वाली है मैडम, मैडम का ये कहना है कि दोस्त जैसा पती चाहिए, मैडम खुद भी ड्रिंक करती है, उनको कुछ-कुछ नशे की आदते हैं, वो कभी-कभार occasionally लेती है, इसे ड्रिंक ले आनेती नहीं करना चाहती मैडम पने जिन्दगी में, और मैडम ने की भी नहीं है, कभी बहुत ज़्यादा ड्रंक, या बहुत ज़्यादा शराप बेगरा पी करके फाल्तू चीजे करना वो नहीं, बस occasionally कभी-कभार वो पीती है, वो अपनी इस सारी चीजों को पहले क्लेर कर देना चाहती है, इसलिए वो पहले से चाहती है कि दोस्त जैसा पती चाहिए, जितना पैसा मागोगी, उतना दूंगी, मैडम का ये भी कहना है, कि अगर को ऐसा व्यक्ति मिलता है, जो मेरे नकरे सहले, जो मेरे को इन सब चीजों में रोके, टोके, नहीं, नॉर्मल एक पती और पतनी के बीच में जो रिष्टा होता है, वो रहे और बहुती अच्छे तरीके से निभाए, तो लड़का जो मांगेगा, जैसा मांगेगा, मैं उसके लिए वैसा करने के लिए तयार हो, मैडम का ये कहना है, तो अगर आप इस मैडम के साथ शादी करना चाहते है, हमारी कश्टमर के रैदीकारी के साथ बातचीत करके अपना रजिस्ट्रेशन प्रसेश जल से जल फाइनल कराए, मिलता हूं मैं आपके साथ नेक्स बीडियो में किसी ने टॉपिक, किसी ने रिस्ते के साथ, विश्वेसन ये कंपनी है, ये एक जो 17 सालों से काम कर रही है, शादी के मैंटर में, शादी के फिल्ड में इसको सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले, जय ही जय अबारत